ओहो, smartphone companies ना कुछ भी बोलती हैं ताकि आप बस उनका फोन खरीद लें।
Photonic engine.
one twenty watt SuperVOOC charge,
Brightest OLED mobile display.
sixty-four megapixel, hundred and eight, or two hundred megapixel.
मतलब देखो यार, कुछ चीज़ों में एक्चुअली मेरिट होता है, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनका कोई तुक नहीं है, बस बना दिया है हाइप ताकि आप उनका फ़ोन खरीद लें। तो मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसका सिर्फ एक हाइप होता है, एक्चुअल वैल्यू इतनी रहती नहीं है, ताकि आप समझ पाए क्या चीज़ देख के लेना है, क्या चीज़ छोड़ के। Let's go. और एक चीज़ जो है जिसके पीछे सब पड़ गए हैं वो है Screen brightness, जो कि निट्स में मेजर होती है। मतलब ये ना एक तरह का कॉन्टेस्ट बन गया मैन्युफैक्चरर्स के बीच में कि बस मेरा ज्यादा है। जैसे कि मैंने देखा Realme G T sixty छह हज़ार निट्स का ब्राइटनेस दे रहा है। मतलब कुछ नहीं रह गया इसमें, बस अब हो गया कि मेरा बड़ा है तो बेटर है, वो वाली बात हो गई है। तो इसके लिए तो आप बिल्कुल भी मत गिरिएगा। तो आप ना मेरी मानिए, पीक ब्राइटनेस को तो आप छोड़ दीजिए, वो ना सिर्फ एच डी आर कंटेंट पे अप्लाई होता है, वो भी बहुत ही कम डिस्प्ले एरिया के लिए। इससे बेटर है आप हाई ब्राइटनेस मोड की वैल्यू देखें। ये जो है ना एक्चुअल ब्राइटनेस है जो आपको सनलाइट में या आउटडोर्स काम आती है, चाहे थोड़े ही देर के लिए हो। अगला, आपने ये <laughs> देखा ही होगा कि ब्रांड्स अब चार्जर्स और ईयरफोन्स नहीं देते डब्बे में, because they want to save the environment. तो गाइस, ग्रीन वॉशिंग क्या चीज़ है, जहां पे एक कंपनी अपने आप को ऐसे दिखाती है कि वो एनवायरमेंटली फ्रेंडली है या इकोलॉजिकल है, वेर एज सच में वो जो करती है उससे एनवायरमेंट पोल्यूट ही होता है।
one hundred percent clean electricity.
Carbon neutral.
Carbon footprint.
Sustainable choices.
लेकिन गाइस सच में कुछ हद तक थोड़ा बहुत प्लैनेट सेव करते हैं, लेकिन वो काफ़ी कम है एज कंपेयर टू डैमेज जो ये कर देते हैं because smartphones produce कर रहे हैं। और गाइस और कुछ होना हो, इनकी शिपिंग कॉस्ट कम हो जाती है और इनके रेवेन्यू बढ़ जाते हैं क्योंकि ये आपको चार्जर और टी डब्ल्यू एस बेचते हैं। तभी तो आपने देखा होगा कि launch के टाइम पे ऑफर्स आते हैं या बंडल आते हैं जिसमें चार्जर या ईयरफोन्स कम प्राइस पे मिलते हैं। अरे ये वही तो है। चलिए आगे चलते हैं, और ये भी एक टिपिकल एग्जाम्पल है ऑफ बड़ा है तो बेहतर है, वो है कैमरा MEGAPIXELS. सुना ही होगा, पचास मेगापिक्सल, चौंसठ मेगापिक्सल, एक सौ आठ मेगापिक्सल, दो सौ मेगापिक्सल, मतलब ऑलमोस्ट जैसे बोली चल रही हो। गाइस ऑनेस्टली बताता हूँ, आपके लिए और मेरे लिए ना ये इतने ज़्यादा मेगापिक्सल ज़्यादा मैटर नहीं करते, क्योंकि हमने बस फ़ोन निकालना है, कैमरा ओपन करना है और फोटो खींचनी है। हम एक्चुअली में उन मेगापिक्सल्स का यूज़ करते ही नहीं है। सबसे पहले एक बात बताता हूँ कि फ़ोटो और वीडियो की जो क्वालिटी है वो ज़्यादातर sensor size, optimization, stabilization and machine learning algorithms पे डिपेंड करती है। और तभी आपने देखा होगा गाइस कि गूगल पिक्सल के फ़ोन्स चाहे सस्ता हो या महंगा हो, उनकी जो इमेज प्रोसेसिंग है वो इतनी ऑन पॉइंट है ईयर आफ्टर ईयर।
इसीलिए तो है। और दूसरा, मेजॉरिटी फोन्स जब आते हैं आपके पास वो बाय डिफॉल्ट बारह या सोलह मेगापिक्सल पे ही सेट होते हैं, अनलेस आप सेटिंग्स में जाए एंड हायर मेगापिक्सल पे सेट करें या प्रो मोड में जाए जहां पे हाई मेगापिक्सल लेंसेज का फायदा उठा सकते हैं। आप एक्चुअली वो सब शायद ही करते होंगे। और सीरियसली गाइस, अगर आपके पास पचास मेगापिक्सल, चौंसठ मेगापिक्सल या एक सौ आठ मेगापिक्सल का फोन है तो जाइए देखिए आप कौन से मोड में हैं, पता चलेगा बारह या सोलह में ही है। तो यही तो बात कर रहा हूं मैं। इन शॉर्ट गाइस, सिर्फ मेगापिक्सल्स पे मत जाइए। अगला जो है ना गाइस, चार्जिंग स्पीड्स को लेकर है, और आपने तो सुना ही होगा, वन प्लस में आता है सुपर वूक चार्जिंग, वीवो में आता है फ्लैश चार्ज, मोटोरोला में टर्बो चार्ज, और ये बस सब अपनी वॉटेज या स्पीड ऑफ चार्जिंग को शो ऑफ करते रहते हैं। अब गाइस ये बात पूरी गलत नहीं है, इसमें कुछ सच है लेकिन कुछ सच छुपा हुआ है। सबसे पहले आपको ना कंपनी का दिया हुआ या बेचा हुआ चार्जर एंड तार वही यूज करनी पड़ेगी अगर आप चाहते हैं कि peak guaranteed charging speed hit हो जाए। वैसे आप third party U S B C cable and charger भी ले सकते हैं, लेकिन वो गारंटी नहीं देते कि वो मैक्स रेटेड चार्जिंग स्पीड पे चार्ज कर पाएगा या नहीं। और दूसरी बात, ये जो हाईएस्ट चार्जिंग स्पीड है ना, ये पूरे टाइम नहीं मिलती है चार्ज करते वक्त, कुछ ही देर के लिए मिलती है। तो अगर आपने सौ वॉट का चार्जर लिया तो ऐसा नहीं है कि चार्ज करते वक्त पूरा टाइम वो सौ वॉट पे चार्ज कर रहा है। इनफैक्ट अगर चार्ज करते वक्त फोन गर्म होता है तो जो वॉटेज होती है उसको वो गिरा देता है और डिवाइस स्लोली चार्ज होता है। और देखो, मैं समझता हूँ कि अगर आप ऑन the road ज़्यादा होते हैं या बाहर घूमना ज़्यादा रहता है, आउटडोर यूज़ ज़्यादा है, तो आपको ये फास्ट चार्जिंग चाहिए। लेकिन अगर आप जैसे मेरे जैसे हैं, वर्क फ्रॉम होम है या ऑफिस में ही काम करते हैं, तो इतनी हाई चार्जिंग स्पीड आप कितना यूज़ करते हैं? मतलब मैं तो यार रात को चार्ज पे लगाता हूँ, सुबह फुल हो जाती है, पूरा दिन चल जाता है, फिर रात को लगा देता हूँ। तो मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि ये है कितना यूज़फुल एक्चुअली में। अब ये जो अगला मामला है ना, ये थोड़ा सब्जेक्टिव है, लेकिन फिर भी मैं अपना ओपिनियन दे देता हूँ, ठीक है। तो मैं बात कर रहा हूँ Curved displays की। देखिए, बहुत सारे ब्रांड्स ना अपने कर्व डिस्प्ले को मार्केट करते हैं कि बहुत अच्छा दिखता है, काफ़ी इमर्सिव है क्योंकि बेजल्स बहुत कम है। और हाँ, ये सच है, सच में बेजल्स कम है, अच्छा दिखता है। लेकिन कर्व डिस्प्लेस में ना एक अलग इशू है जो आप बाद में रियलाइज करते हैं। और सबसे पहला है एक्सीडेंटल टचेस। मतलब बहुत बार फोन को पकड़ते वक्त आपका जो पाम होता है ना, वो एजेस को टच करता है, जो नॉर्मल टच ऑपरेशन के साथ ना थोड़ा खिलवाड़ करता है। देखो, ये होता रेयरली है, लेकिन इनफ है कि आप ना अनॉय हो जाए। दूसरा, अगर कोई कर्व डिस्प्ले नीचे गिरे और एज पे ही गिरे, लैंड ही एज पे करे, तो कर्व डिस्प्ले ना क्रैक बड़ी जल्दी होता है। तो it is high maintenance मेरे हिसाब से। तीसरी बात, कर्व डिस्प्लेस के लिए टेम्पर्ड ग्लासेस ढूंढना बहुत ही मुश्किल है, और मिल भी जाए तो ज़रूरी नहीं है कि परफेक्टली चिपके, चिपक भी जाए तो धूल या डस्ट कलेक्ट हो जाती है साइड में, मतलब पनौती है। और चौथा, स्क्रीन ग्लेयर, जो साइड्स में, ये काफ़ी कॉमन इशू है कर्व डिस्प्लेस में। फ्लैट डिस्प्लेस जो होते हैं ना, वो यूज़ करना भी काफ़ी आसान होता है, उनको प्रोटेक्ट करना भी काफ़ी आसान रहता है।
और गाइस एक्चुअली बहुत सारी चीज़ें हैं, मैंने तो बताई ही नहीं है, बट चलो फिर भी क्विकली मेंशन कर देता हूँ। पहला है एट के वीडियो रिकॉर्डिंग। यार एट के डिस्प्ले आपको कॉमनली मिलेगा ही नहीं, तो शूट कर भी लोगे देखोगे कहाँ पे। दूसरा Q H D resolution, F H D plus resolution काफ़ी है सिक्स पॉइंट एट इंच तक के डिस्प्ले के लिए। जो फ़र्क है क्यू एच डी और एफ एच डी का आपकी आंखें शायद ही बता पाएंगी। तीसरा one forty four hertz refresh rate versus one twenty hertz, again आपकी आंखों को वो चौबीस हर्ट्ज नहीं दिखेगा यार। चौथा है वायरलेस कैपेबिलिटी या वायरलेस चार्जिंग। यार स्लो है, फ़ोन को गर्म करता है, और गर्म करता है यानी फ़ोन की बैटरी को भी थोड़ा ख़राब तो करता होगा। क्यों यार, मतलब मैं तो बस वायर लेता हूँ, चार्ज फटाफट। और फिर है फ़ोन जैसे Nothing two A, see through design अच्छा है, लेकिन जो ग्लिफ इंटरफेस है ना वो मुझे काफ़ी गिमिक लगता है। मतलब कुछ टाइम बाद लोग बोर हो जाते हैं, भूल भी जाते हैं कि वो कुछ है भी। यार देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि ये features ख़राब हैं अच्छे नहीं हैं, यार काफ़ी कूल है, लेकिन ये ना इतनी वैल्यू नहीं ऐड करते हैं जितना ये कभी कभार फ़ोन की कॉस्ट इंक्रीज कर देते हैं। और उससे भी ज़्यादा फ़ोन कंपनीज इसको यूज़ करती हैं आपको ल्योर करने के लिए। मतलब ल्योर का हिंदी क्या होता है? फ़ोन कंपनीज आपको चारा डालती हैं। <laughs> चारा <laughs> मतलब फ़ोन कंपनीज यूज़ करती है आपको गुमराह करने के लिए। गुमराह is bit too serious.
Three days later.
Phone companies use करती हैं इन features को आपको दिखाने के लिए कि वो कितनी अमेजिंग features हैं और आप इनका फ़ोन ले लीजिए। इतना कुछ है नहीं वैसे। और देखिए गाइस, मैं ये नहीं कह रहा कि कंपनीज टेक्नोलॉजीज नहीं बनाती हैं या इनोवेट नहीं करती हैं to add to customer experience. जैसे सैमसंग करता है विजन बूस्टर टेक अपने डिस्प्लेस के लिए, वन प्लस ने ट्रिनिटी इंजन बनाया for very high performance on OnePlus twelve and twelve R. iQOO के फोन्स में आता है क्यू वन कंप्यूटिंग चिप जो गेमिंग के लिए बहुत ही क्रेजी है, और वीवो बनाता है इमेजिंग चिप we three जो इसके इमेज प्रोसेसिंग में बहुत काम आती है। और गाइस अगर ऐसी चीज़ों की वजह से थोड़ा प्राइस बढ़ता है जिससे एक्सपीरियंस इतना अच्छा मिलता है, that is okay. लेकिन बहुत कंपनीज क्या करती है ना, कुछ ऐसे features उठा लेती है जिसके बारे में मैंने स्टार्टिंग में बात की, और उसके अराउंड इतना हाइप क्रिएट करने की कोशिश करती है एज if वही रीजन है उन फोन्स को लेने का, जबकि वो रीजंस बनते नहीं है। बट खैर इस video में गाइस इतना ही। I hope जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा था वो इस video में मैं समझा पाया आपको, लेकिन फिर भी अगर कुछ सवाल रह गए हों तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछिए यार, काम ही यही है कमेंट सेक्शन का, वहीं बात करेंगे। video पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करो यार चैनल को, ये चैनल बढ़ेगा कैसे, और सब्सक्राइब करने के बाद वो बेल आइकन होता है ना, उसको मार्क करके ऑल ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत हेल्प मिलती है। मिलते हैं।